हेलो क्यूरियस माइंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसेक्ट लेकर आया हूँ। और ये जो इंसेक्ट है, मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि बहुत सारे लोगों ने, ऑलमोस्ट सभी ने अपने घरों में नोटिस किया होगा। घर की दीवारों पर इनको लटकते हुए आपने देखा होगा, प्लास्टर पर, सीमेंट पर आपने देखा होगा। और बहुत ज़्यादा इनएक्टिव रहता है ये, इनमें उतनी ज़्यादा हलचल नहीं होती। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हो कि इसके अंदर जो है हमको वर्म दिखाई दे रहा है, एक कीड़ा दिखाई दे रहा है। तो ये कौन सा इंसेक्ट है, आज इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले इनको जो है कॉमनली बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि clothes moth, carpet moth, case bearing moth, इन नामों से इनको हम जानते हैं। लेकिन स्पीसीज लेवल पर आइडेंटिफाई करना मुश्किल है क्योंकि इनके बहुत सारे genera होते हैं। और भारत में कौन सा पाया जाता है ये भी पता ना एक एक्सपर्ट की, एक्सपर्ट का डोमेन है, जो मैं आपको एक्यूरेटली नहीं बता सकता। लेकिन जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, इसका जो साइंटिफिक नाम है वो है Tineola pellionella. और इसकी और भी दो तीन रिलेटेड स्पीसीज है, आप अपने हिसाब से और ऑब्जर्व करके सब्जेक्ट को आप पता कर सकते हैं। ये जो Case Bearing Moth larva होते हैं, ये keratin पे फीड करते हैं और नेचुरल फाइबर्स पे फीड करते हैं, यानी खाते हैं नेचुरल फाइबर्स को। ह्यूमन हैबिटेशन जो होता है वहाँ पर आप देखोगे कि ये खाते हैं carpets को, fabrics को और कपड़ों को खाना पसंद करते हैं, जिससे बहुत छोटी मात्रा में ही सही लेकिन कपड़ों को वगैरह को नुकसान पहुंचता है। और इनकी जो डाइट बेसिकली हम लोग देखें तो fibrous protein है। और इनमें एबिलिटी होती है कि ये keratin को digest कर ले, कर सकते हैं। इसलिए आपने, आप देखोगे जब भी इनको आप ऑब्जर्व करोगे और अच्छे से कि ये वूल को खाते हैं, बालों को खाते हैं और फेदर्स जो पक्षियों के पंख होते हैं, फेदर्स होते हैं, उनको भी ये खाते हैं। इसलिए आपने इनको कबूतरों पर, कबूतर जहाँ पर ज़्यादा होते हैं वहाँ पर भी इनको देखा होगा, उनके घोंसलों के आसपास भी ये ज़्यादा मिलते हैं। और हमको ये समझना है कि ये एक larval stage है एक मॉथ का, मॉथ जो एक बटरफ्लाई से रिलेटेड, मॉथ जो बटरफ्लाई जैसे एक रिलेटेड ग्रुप ऑफ इंसेक्ट्स है। और ये जो Tineidae जो है एक फैमिली है मॉथ्स की लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के अंदर। और अगर हम इनकी इस टेक्सोनॉमी को ब्रेक डाउन करें तो कुछ इस तरीके से उनका टेक्सोनॉमी ब्रेक डाउन होगा। और इनको फंगस मॉथ भी कहा जाता है, टिनिड्स मॉथ भी कहा जाता है। और इनमें बहुत ज़्यादा स्पीसीज और genera आते हैं।
और कुछ वाइड स्प्रेड स्पीसीज जो मैं आपको बता सकता हूँ वो है Tineola bisselliella, जो दो तीन कॉमन स्पीसीज है उनके नाम मैं यहाँ पर लिख दूंगा ताकि आप जाकर सर्च कर सकें। और जो ये ककून मैं आपको बता दूँ, ये जो ककून बना हुआ है ये खुद बनाते हैं और उसके अंदर फिर रहते हैं और दोनों साइड से ये बाहर निकल सकते हैं। देखिए यहाँ से भी और पीछे से भी ये बाहर आ सकते हैं, दोनों साइड से ये चल सकते हैं। ये भी एक ख़ास बात है इनमें अगर आप देखोगे। और मोस्टली ये जो सिल्क और नेचुरल फाइबर से इनका ककून बना होता है और वही उसी चीज़ों से बना होता है जो कि ये खाते हैं। और बिल्कुल भी ये हार्मफुल इंसानों के लिए नहीं है, लेकिन कपड़ों को वगैरह को नुकसान ये पहुंचाते हैं। और, और एक बात मैं बताना चाहूँगा कि इसके बाद वाला जो वीडियो होगा मेरा, वो भी एक रिलेटेड इंसेक्ट के बारे में होगा, जहाँ पर मैं bagworm के बारे में बात करूँगा। bagworm भी ऐसा ही एक खुद का घर लेकर चलते हैं और खुद का एक ऐसा ककून बनाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूनिक होता है, और वो इंसेक्ट देख के आपको सचमुच में अच्छा लगेगा और बहुत ही ज़्यादा यूनिक वो इंसेक्ट है। तो इसके अगला वीडियो जो है वो आप मिस मत कीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड भी है और वो बहुत ज़्यादा यूनिक भी होगा।